पुन्याश्लोक देवी अहिल्याबाई ओलकर की त्रिशातापदी का ये वर्ष है हमारे लिए आज के स्थिती में भी उनका चरित्र आदर्श के समान है दुरभाग्य से उनको वैदवी अपराप्त हुआ लेकिन एक अकेली महिला होने के बाद भी अपने बड़े राज्य को केवल समालना नहीं बड़ा करना और केवल राज्य को बड़ा नहीं करना तो उसको सुराज्य के नाते उसका कार्यवहन करना राज्य करता कैसा हो इसका आदर्शवे हैं उनके नाम के पीछे पुन्यश्लोक यह शब्द है पुन्यश्लोक उस राज्य करता को कहते हैं जो राज्य करता अपनी प्रजा को सब प्रकार से अभावों से मुक्त करता है दुख़ से मुक्त करता है एक तरह से प्रजा के प्रति अपने करतव्य से उरुन हो जाता है वास्तों में उस काल में हमारे यहां पर जो आदर्श राज्य करता हो गए उनमें से एक देवी अहिल्यब आई थी अपनी प्रजा को रोजगार मिले इसलिए उन्होंने उद्योगों का निर्मान किया और एसा पक्का निर्मान किया कि महेश्वर का वस्त्रोद्योग आज भी चलता है और बहुत लोगों को रोजगार देता है प्रजा के सभी अंगों की जो दुर्बल थे पिछड़े थे उनकी भी उन्होंने चिंता की अपने राज्य के करव यवस्था को उन्होंने सुसय कर दिया किसानों की चिंता की सब प्रकार से उनका राज्य सुराज्य था प्रजा की माता के जैसे चिंता करने वाली राज्य करता इस सनाते उनको देवी अहिल्या भाई यह विदान उसी समय प्राप्त हुआ होगा क्योंकि अपने बच्पन से हम उनका नाम सुनते हैं तो केवल अहिल्या भाई खोलकर ऐसा नहीं सुनते देवी अहिल्या भाई खोलकर आज हम करते हैं लेकिन मातुशक्ति कितनी सशक्त है और क्या-क्या कर सकती है कैसे कर सकती है इसका अनुकरन करने लायक आदर्श देवी अहिल्या भाई ने अपने जीवन से हम सब लोगों के सामने रखा है उन्होंने जो काम किया वो अनेक प्रकार से विशेश है राज्य को उन्होंने कुशलता पुर्वक चलाया उस समय सभी राज्यकरताओं से उनके संबंध मित्रता के थे इतना ही नहीं तो आसपास के सभी राज्यकरता भी उनको देवी स्वरूपा मानते थे इतनी श्रद्धा और आदर उनके बारे में समकालिन राज्यकरताओं में था राज्य पर कोई आक्रवन्ट नहों इसलिए समर्व नीती की जानकार ऐसे भी उनको जाना जाता है बड़ी सेना लेकर रागोबा दादा आये थे लेकिन उन्होंने अपने नीती से और बिना संधर्श के उस आपत्ति का निवारन कर दिया ऐसी कुशल प्रशासत उत्तम राज्य करता सामरिक और राजनाइक करतव्यों में माहिर इस प्रकार की राज्य करता थी और केवल अपने राज्य की उन्होंने चिंतानी की पूरे देश की चिंता थी अपने देश के संस्कूर्टी का जो आधार है उसका पुष्ट करने के लिए देश में अनेक स्थानों पर उन्होंने मंदिर बनवाए स्वयम और राज्य करती थी वह भी अपने को राज्या नहीं मानती थी श्री शंकर कुर्पे करून ऐसा वह लिखती थी श्री शंकर लाइ नदिवों पर घाट बनवाए धर्मशालाय बनवाई पूं पर भारत भी उन्होंने किया n place a जो ऑप घर्मयात्राओं के मार्गते और व्यापारिक आने जाने के मार्गते उन पर उनोंने यह सारे काम किये ताकि पूर्ववत भारत के सारी जनता का आना जाना अपने सांस्कृतिक स्थलों में और अपने आवजी विका के लिए सर्वत्र चलता रहे एकात्मता बनती रहे बढ़ती रहे इतना दूर का विचार उनर करके या काम किया और विशेश है कि अपनी धर्मशद्धा के कारण किया इसलिए उन्होंने ये सारा काम अपनी निजी संपत्ति में से किया स्वयम रानी होकर बहुत सादगी से रहती थी इस प्रकार प्रजा का पालन, राज्य का संचालन, राज्य की सुरक्षा, देश की एकात्मता अखंडता, सामाजिक समर्सता, सुशीलता और सादगी इनका आदर्श रखने वाली एक महिला रज्य करता, आदर्श महिला इस प्रकार पुंड्य श्लोक देवी अहिल्या भाई का चित्र हमारे सामने है आज की हमारी स्थिती में भी हमारे लिए वो एक आदर्श है उनका अनुकरन करने के लिए इस वर्ष भर उनका स्मर्ण करने का प्रयास सर्वत्र चलने वाला है यह अतिशाय आनंद की बात है उस प्रयास को सप्रकार की शुबकामना देता हुआ मैं अपना कथन समाप्त करता हूँ